गायत्री महामंत्र एक बार मेरे साथ दोहराओ। ओम भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। कल आपको बताया गया था भोजन का प्रयोग और जल का प्रयोग। आज तीसरे नंबर पर आपको बताया जाएगा वायु का प्रयोग। परंतु ये प्राकृतिक चिकित्सा है, नेचुरल है। नेचर हर वक्त हमारा पालन और पोषण करती रहती है। भोजन के अंदर भी प्रकृति छुपी है, जल के अंदर भी प्रकृति छुपी है, वायु के अंदर भी प्रकृति छुपी है, धूप के अंदर भी प्रकृति छुपी है और कसरत के अंदर भी प्रकृति ही छुपी हुई है। अर्थात प्रकृति तरह तरह से हमारा पोषण करती है। मैं ये कह दूं, गर्व के साथ कह दूं कि प्रकृति ने कोई भी क्षेत्र हमारा ऐसा अछूता नहीं छोड़ा है जहां पर प्रकृति हमारी सहायता ना करती हो। वो किसी भी तरह से हमें अकेला नहीं छोड़ती। सचमुच वायु के लाभ को आदमी दरकिनार करता रहता है। दोबारा से कहूंगा, भोजन के बगैर आदमी बहुत दिन तक रह सकता है, जल के बगैर एक दो दिन रह सकता है, पर वायु के बगैर तो रह ही नहीं सकता। कितना कीमती तत्व है वायु तत्व कि जिसके बगैर रहा ही नहीं जा सकता। परंतु आदमी अंदर से उसकी आवश्यकता को इसलिए नहीं समझता है क्योंकि वो बगैर कोई कीमत दिए उसको मिलती रहती है।
भोजन के लिए उसको कितनी कीमत चुकानी पड़ती है, उस कीमत को चुकाने के कारण वो उसकी कीमत को समझता है, उसका एक कण भी जाया नहीं जाना देता। पर पानी में भी कीमत तो चुकानी पड़ती है। मान लीजिए आपको बोरिंग करना है तो उसके लिए कीमत बोरिंग की तो चुकानी पड़ेगी। उसके बाद आपको नल खींच करके कितना पानी निकालना तो मेहनत करनी पड़ेगी, तो कीमत समझता है। परंतु अगर उस पर पंप लगा दिया तो उसकी कीमत उतनी नहीं समझता है, पर कीमत फिर भी चुकानी पड़ती है। फिर पंप की और बिजली की कीमत चुकानी पड़ती है। परंतु यहां तो कोई कीमत, वायु की तो कोई कीमत नहीं चुकानी पड़ती, निरंतर फ्री में मिल रही है। परंतु ये नहीं जानता कि आदमी कीमत ना चुकाने के कारण वायु का कितना दोहन करता हुआ चला जा रहा है। और स्थिति ये पैदा हो गई, ना तो पानी पीने लायक रह गया, ना वायु सांस लेने लायक रह गई, और ना भोजन पेट भरने लायक रह गया। भोजन तो है, कोई कमी नहीं है, पानी तो है, कोई कमी नहीं है, और वायु भी है, कोई कमी नहीं है, पर उसमें वो तत्व नहीं रह गया जो वास्तव में प्राकृतिक तत्व था, जिससे हमारे जीवन का संतुलन बनता है। अब मैं फिर से कहूंगा, प्राण वायु का प्रयोग प्राण के लिए किया जाता है। इस योग में जो प्रयोग होता है उस योग को प्राणायाम कहते हैं। अर्थात प्राणायाम किसको कहते हैं? जिसमें सांस के साथ में व्यक्ति की भावना भी जुड़ी हो। क्या भावना जुड़ी हो? प्रकृति मां बन करके अपने से हमें जोड़ करके किस तरह से किस कदर हमारा पोषण कर रही है।
जिस सांस को हम ले रहे हैं उस सांस का पता तब लगता है जब सांस आना बंद होता है। जब तक सांस चलता रहता है व्यक्ति सांस की कीमत नहीं समझता है। और एक बात याद रखना, सारी जिंदगी आदमी कितना ही कमा ले, पर राहत के एक सांस के लिए सब कुछ, सारी जिंदगी की दौलत को उस पर वारने के लिए तैयार हो जाएगा। इतनी कीमत सांस की है। अगर सचमुच इतनी कीमत सांस की है, अगर ये सांस अस्पताल में जाकर के लेना पड़े, अस्पताल के पलंग पर लिटा करके ऑक्सीजन अगर आपको लगाई जाए, तो एक दिन का अस्पताल का खर्चा आपका कितना आ जाएगा। और भगवान ने ये अस्पताल हमारे लिए, मतलब सारे बढ़िया से बढ़िया डॉक्टर और बढ़िया से बढ़िया दवाइयां, बढ़िया से बढ़िया भोजन, सब चीज हमें दी हुई है। जैसे एक मां अपने बच्चे को छाती से लगा करके अपना स्पर्श देती है और उसको लाड लड़ाती है, ऐसे ही प्रकृति रूपी माता वायु के माध्यम से हमें स्पर्श महसूस कराती है। शीतल मंद समीर बहती हुई हवा कितनी प्यारी लगती है, कितनी प्यारी लगती है। पर इस स्वार्थी इंसान ने आज जो कुछ किया है, प्राण पर ही हमला कर दिया, प्राण पर ही हमला कर दिया। प्राणी नहीं कहा है, प्राण पर हमला कर दिया। और प्राण के कमजोर हो जाने के कारण प्राणी भी कमजोर हो गया है। मैंने कहा था भगवान एक है, उसके रूप अनेक हैं, इसलिए नाम भी अनेक है। रोग एक है परंतु उसके नाम भी अनेक हैं। मैंने ही आपको बोला था कि सारा का सारा स्वास्थ्य इन्हीं पर टिका है। अगर सारी बीमारियों की जड़ काटनी है तो हमें इनको ठीक करना पड़ेगा। ये जो पांच चीज आपको बताई, इनको हमको ठीक करना पड़ेगा। सारी बीमारियों को मारने की जरूरत नहीं है, परंतु अपच रूपी जड़ को काटने की जरूरत है। अगर अपच रूपी जड़ को हमने काट दिया तो सारे रोग अपने आप ठीक हो जाएंगे। आदमी लोहार की धोखने की तरह से सांस को लेता रहता और छोड़ता रहता है, परंतु सांस की कितनी कीमत है उसको नहीं समझता। हमें उस भूल को सुधारना होगा जो पिछले दिनों हम कर बैठे हैं। और मैं फिर से कह रहा हूं, मैंने अभी बोला भी था, कल भी बोल रहा था कि आदमी इतना नकारा आज हो चुका है, उसको समझ ही नहीं आ रहा, वो हरकत ही कोई नहीं करना चाहता। आदमी इतना नकारा हो चुका है, दुख भोग रहा है, परंतु दुख के कारण को हटाने के लिए तैयार नहीं है। देखो कैसी स्थिति पैदा हो गई है। आदमी दुख भोग रहा है पर दुख के कारण को हटाने के लिए तैयार नहीं है। अच्छा, मैं फिर से पूछ रहा हूं, ऐसी कौन सी चीज है जो इंसान रूपी जीव को बांध करके रख सके? इंसान अगर हिम्मत करे तो कुछ भी कर सकता है, कुछ भी कर सकता है, परंतु इंसान की तो खुददारी ही सो गई, उसका अपना मनोबल सो गया, उसकी हर हरकत सो गई और वो निष्क्रिय हो गया। सोच करके देखो जो कहा जा रहा है। जब तक आदमी की बुद्धि काम नहीं करेगी, आदमी को जो करना चाहिए वो नहीं करेगा। आदमी प्राणायाम की कीमत को नहीं समझ रहा है।
अगर स्वच्छ वायु का प्रयोग व्यक्ति अपने शरीर के अंदर करे, आंधी के समय पर जब वायु वायुमंडल में चलती है तो सब जगह झाड़ू लगा देती है। ऐसी प्राण वायु जब हमारे शरीर के अंदर चलती है तो सब अंगों की सफाई करके उनकी गंदगी को कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में बाहर निकाल करके लेकर के आती है। आजकल तो धुआं इतना हो रहा है कि सल्फर भी निकल करके आता है। आप देखते होंगे नाक के दोनों नथनों के अंदर कालख जम जाती है। दिल्ली जैसे शहर में नाक के दोनों नथनों में कालख जम जाती है। फेफड़ों का क्या हाल होगा? नाक द्वारा सांस हम फेफड़ों में भरते हैं, परंतु सांस की दिक्कत हो जाए तो आदमी सीधा मुंह खोल करके फेफड़ों को भरने लग जाता है, जबकि नाक से वायु होती हुई पूरे मस्तिष्क में से गुजर करके तब हमारे फेफड़े में जाती है। परंतु मुंह से जब सांस लिया जाता है तो सीधी बगैर किसी रुकावट के वो हमारे फेफड़े में घुस जाती है। अब मैं ये कह रहा हूं, अगर नाक द्वारा ली जाती है तो फिल्टर होती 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 तब वहां तक जाती है। पर आदमी कैसा हो गया है कि वो सीधा मुंह खोल करके सांस लेने लग गया। उसकी उस अपनी वजह से नहीं है, सांस लेने में उसको दिक्कत होने लगी, इसलिए वो प्राणवायु में गंदगी को, जहर को लेकर के अपने अंदर जा रहा है। कई व्यक्ति, क्या हमारा योग संस्थान भी प्राणायाम की क्रिया को करने के सिद्धांत बताता है? सांस को लिया जाए, रोका जाए, धीरे धीरे छोड़ा जाए, कुछ देर तक लिया ना जाए, ये चार चरण उन्होंने बताए हैं।
इससे क्या होता है, प्राण को फेफड़े में रोकने के कारण जो हमारे सेल्स हैं वो ठीक से उसमें से ऑक्सीजन को सोख लेते हैं। हमने सांस लिया, तुरंत छोड़ दिया, तो जो उसमें ऑक्सीजन का तत्व है वो सोखा नहीं जाएगा, तुरंत बाहर निकल जाएगा, तो कच्चा रह जाएगा, सांस कच्चा रह जाएगा और फूलने लग जाएगा। इसलिए हमें सांस को नाप तोल करके लेना चाहिए। वैसे भी शास्त्र ये बताते हैं सबके सांस गिने हुए हैं। जो जल्दी जल्दी सांस लेते हैं वो अपने समय को जल्दी पूरा कर लेते हैं, सांस पूरे कर लेते हैं और कम उम्र में ही शरीर छोड़ करके चले जाते हैं। इसलिए उस सांस के अंदर जो संजीवनी शक्ति है, उस संजीवनी शक्ति को हमारा शरीर ग्रहण करे। हमें पूरा मौका अपने शरीर को उस शक्ति को ग्रहण करने के लिए देना चाहिए, ना कि बेजान वायु को अपने शरीर में रोक करके रखा जाए। वायु के प्रयोग की क्रिया दिन में कई बार की जा सकती है। इसका मेल कसरत और टहलते रहने से भी मिलाया जा सकता है। यदि हर समय स्वच्छ वायु में रहने का इंतजाम किया जा सके तो रोग शीघ्रता से चले जाएंगे। इसलिए रोगी को बाग बगीचे में रखने का या स्वच्छ वायु में रखने का विधान है। वो इंतजाम आदमी को करना पड़ता है। जान लेना, रोग तो शीघ्रता से लगाया जा सकता है, परंतु शीघ्रता से हटाया नहीं जा सकता। कारण यह है कि रोग लगने के बाद आपकी अपनी शक्ति को कमजोर करता है।
कमजोर होने के कारण व्यक्ति उसको हटा नहीं पाता है। अगर रोग लगने के साथ ही उसका विरोध किया जाए तो उसको हटाने में समय नहीं लगेगा, समय नहीं लगेगा, तुरंत हट जाएगा। परंतु जब रोग टिका रह जाता है, रुक जाता है, तो वो हमारी शक्ति को कमजोर करता है और अपनी ताकत को मजबूत बनाता है। इसलिए गांव में रहना, खेत या नदी के किनारे रहना, दिन भर वहीं पर अपना काम काज करना, स्वच्छ वायु को अपने शरीर को देना, ये हमारे जीवन के लिए हितकर है। शहरों में देखते हैं, व्यक्ति जब अपने काम से लौटता है शाम को, तो वायुमंडल में इतनी विषाक्तता भरी होती है, और विशेष रूप से दिल्ली जैसे शहर के अंदर, कि आंखों में जलन और पानी तक निकलता है। इतना जहर वायु के अंदर घुला हुआ है। सोच करके देखो, जब तक व्यक्ति में जागरूकता नहीं आएगी, प्रकृति तो प्राणवायु को शुद्ध करके हमको देती रहती है, वो गंदी वायु को लेती रहती है और शुद्ध होकर के आती रहती है। इसी वायु के अंदर जो प्राण है वो सूरज, सूर्य से उत्पन्न ऊर्जा जो इसके अंदर उत्सर्जित होती रहती है, वो वायु के अंदर मिली रहती है। वो हमारे शरीर में जाकर के हमारे शरीर की कमजोरियों को मिटाती है, कमियों को मिटाती है और हमको अपनी ताकत देती है। हम जो ऊर्जा का ह्रास करते हैं कर्म के द्वारा, प्राणवायु उसको साथ के साथ पूर्ति करती रहती है।
इसलिए एक बेहतरीन जीवन जीने के लिए शुद्ध प्राणवायु का होना बहुत नितांत आवश्यक है। आदमी को प्रयास करना चाहिए। अमृत और कुछ नहीं है। जो शुद्ध वायु को लेता है वो अमृत है। इसलिए उस अमृत को पीना चाहिए। और बहुत कुछ सलाह दी जा रही है कि सुबेरे सुबेरे बाग बगीचों में जाकर के शुद्ध वायु को शरीर में संचरित किया जाए, जिससे जमी हुई अशुद्धियां बाहर निकाली जा सके और उसका आधार प्राणायाम है। इसलिए प्राणायाम के माध्यम से हमें निरंतर इस कार्य को करना चाहिए। अगला तत्व है धूप, जो सूर्य से उत्सर्जित सीधा डायरेक्ट अगर सूर्य किसी के जीवन में प्रवेश करता है तो उसके सारे के सारे गुण उसकी धूप के अंदर छुपे हुए हैं। मैं फिर से कह रहा हूं, आज तक कोई व्यक्ति, जीव या कोई साधन आज तक ऐसा नहीं बन सका है जो सूर्य के तेज को सहन कर सके। कोई पदार्थ, कोई धातु ऐसी नहीं है जो उसके तेज के सामने टिक सके। प्रभाव मात्र से ही पिघल करके पानी बन जाती है, इतना तेज है उसमें। परंतु फिर से कह रहा हूं, सूर्य के सारे के सारे तत्व जो सूर्य के अंदर गुण है वो उसकी धूप के अंदर छुपे हुए होते हैं। आदमी जब नंगे बदन पर सूर्य की किरणों को लेता है तो वो किरणें उसके रूम रोम कूपों में भर करके अपने तेज को उसके शरीर में प्रवाह कर देती हैं।
व्यक्ति को अपने रोमों को खोलने के लिए पसीना लाना चाहिए और उस पसीने को लाने के लिए भाप का स्नान या ज्यादा कपड़े पहन करके अंदर की गर्मी को अंदर रोक करके पसीना लाना, जिससे हमारा रोम बाहर से नहीं अंदर से खुले। अगर रोम खुलेगा, पसीने से खुलेगा, तो जो विकार हमारे रोम में भरा हुआ होगा वो बाहर निकल जाएगा। सर्दी के दिनों में धूप ज्यादा कड़क नहीं होती है, इसलिए पसीना नहीं आता है। कड़ी मेहनत करने वालों को चाहे सर्दी हो या गर्मी, कड़ी मेहनत के कारण उनको पसीना आता है। व्यक्ति किसी ना किसी चीज का सहारा लेकर के अपने शरीर में छुपे हुए उस मल पर प्रहार करके उसको बाहर निकालता है। सुबेरे साबुन लगा करके नहाना, जितने रंध्र हैं उनमें अगर किसी भी तरह की गंदगी छुपी है जो ऊपरी पसीने या किसी भी तरह से रोमकूप से बाहर निकली है, उन छिद्रों को खोलने के लिए स्नान किया जाता है। परम पूज्य गुरुदेव लिखते हैं कि हमें सूती तौलिया रखना चाहिए, जिसको रगड़ रगड़ करके अपने रोमों को खोलना चाहिए। नहाना ही केवल उद्देश्य नहीं है, नहाने का उद्देश्य अपने रोमकूपों को खोलना है। परंतु यह कहूंगा, जल के प्रयोग से बाहर से वो धुल जाते हैं, परंतु अंदर से नहीं खुलते। अंदर से जो खुलते हैं वो केवल एक ही चीज से खुलते हैं, जब आपको पसीना, गाढ़ा पसीना अंदर से आता है तो आपका रोमकूप खुलता है।
हमारे देश में पूरे साल मिलने वाली धूप से ये काम बहुत अच्छे से किया जा सकता है और अपने शरीर को मांजा जा सकता है। जिस तरह से बर्तन की गंदगी हटाने के लिए उसको मांज देते हैं, उसी तरह से अपने शरीर को मांजा जा सकता है। इसके अलावा धूप की संजीवनी शक्ति का अपना और भी प्रभाव है, और वो प्रभाव है उसके अंदर मिलने वाली अल्ट्रावायलेट किरणों से रोग के नाश करने का बहुत अधिक लाभ मिलता है, बहुत लाभ मिलता है। इसलिए हमको उस लाभ को ग्रहण करने के लिए तत्पर रहना चाहिए। जाड़े में जब कभी भाप ली जा सकती है, पसीना लाने के लिए जाड़े में भाप ली जा सकती है। धूप स्नान के लिए किसी समय भी नंगे बदन होकर के धूप में लेट जाना ये सबसे उपयुक्त है। केवल तौलिए को गीला करके पानी से पोंछ देने से धूप स्नान शक्ति और आदत के अनुसार न्यून अधिक मात्रा में वो अपना प्रभाव डालती है। इसलिए व्यक्ति को सप्ताह में तीन से चार दिन जरूर इस कार्य को एक समय के लिए करना चाहिए। गर्मी के दिनों में यह कार्य आसान हो जाता है। वायुमंडलीय ताप जो शरीर के ताप से ज्यादा हो जाता है, वो गर्माहट अंदर जाती है तो पसीना अपने आप लेकर के आती है।
दिक्कत जो आती है केवल वो सर्दी के दिनों में आती है, इसलिए भाप स्नान इस समय पर बहुत अच्छा तरीका है। धूप बहुत तेज हो तो शरीर को ढक लिया जाए, जिससे धूप का कुप्रभाव शरीर पर ना पड़े। परंतु हम देखते हैं कि गर्मियों के दिनों में सीधे प्रकाश में जाने की भी आवश्यकता नहीं होती है। आप छायादार जगह पर बैठे रहते हैं तो भी पसीना आता रहता है। इसलिए गर्मियों में उतनी दिक्कत नहीं आती है जितनी दिक्कत सर्दियों में आती है। हमें क्या करना चाहिए? अपने शरीर को बराबर धूप देनी चाहिए, और ऐसा बताते भी हैं और ठीक भी है। विटामिन डी की कमी धूप से ही पूरी होती है। आदमी विटामिन डी की गोलियां वगैरह ले ले तो उससे वो पूर्ति नहीं होती है। प्राणवायु की तरह से धूप भी अपने प्रभाव को व्यक्ति के शरीर पर डाल करके अपनी शक्ति को उसके अंदर प्रवेश कराती है। आज का समय प्रगति का समय कहलाता है, और प्रगति का समय होने के कारण आज आदमी ज्यादातर एसी में बैठता है। गाड़ी में चलता है तो उसमें भी एसी लगा हुआ है, शीशे बंद, शीशे बंद, यानी कि आना जाना वायु का बंद, धूप का बंद, उन सबसे बचकर के रहता है। जो जीवन देने वाली चीजें हैं उनसे बचकर के रहता है। आदमी ने बहुत आरामदायक जिंदगी अपनी बना ली, परंतु नहीं पता ये आराम ही उसको अंदर से खा जाएगा। इसलिए व्यक्ति को अपने जीवन को ठीक से जीने के लिए धूप और वायु दो तत्वों के बारे में आज बोला, उनका उचित प्रयोग अपने साथ रोज नियमित रूप से करना चाहिए। आज आदमी कर्म के बोझ से नहीं, सोच के बोझ से दुखी है। इसलिए अपनी सोच को सजाना संवारना चाहिए। मैं भी कह रहा था कि आज का आदमी अंदर से सोया हुआ है, जागरूक नहीं है। जागरूकता, तत्परता और प्रखरता, इस पर कितने प्रवचन दिए गए हैं, वो गुण पैदा नहीं कर पा रहा। बस जिस तरह से असहाय असमर्थ होकर के पड़ा रहा जा सकता, बस वैसे पड़ा है। एक लाश अपना कुछ नहीं कर पाती है, वो दूसरों पर निर्भर रहती है। आदमी की अवस्था भी कुछ इसी तरह की बनती हुई चली जा रही है। हमें आपको अपने आप को उस अवस्था से निकालना है और प्रकृति की मूल धारा में लेकर के आना है। ऐसा हम करें। आज की बात को यहीं पर संपन्न कर रहे हैं और निवेदन कर रहे हैं कि आप अपने होने को और अपनी सेहत को ठीक से समझें, तभी बात बनेगी। आज की बात संपन्न। ओम शांति ही शांति ही शांति।